Hey everyone, Uday Mandal here and I welcome you all to an important video. So friends, हमारे बताए हुए इंडिकेटर्स आपको काफ़ी पसंद आ रहे हैं, आप लोग बहुत अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हैं। आज मैं बताऊंगा specific day traders favourite indicator on TradingView. Let's get started. As usual TradingView login करके यहाँ पे इंडिकेटर्स में आना है। हम स्टेप बाय स्टेप चलने वाले हैं। जो फर्स्ट हमारे पास इंडिकेटर है चांडलियर एग्जिट, ये जो दिख रहा है ना आपको, इस पे जस्ट वन टैप करना है। यहाँ पे हम सेटिंग में आएंगे। अगर आप एक डे ट्रेडर है ना तो आपको ये सारे इंडिकेटर्स काफी हेल्प कराने वाला है। तो यहाँ पे हम अपने एटीआर पीरियड को भी चेंज कर सकते हैं, यहाँ से एटीआर मल्टीप्लायर को भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे थ्री पे अभी है। यहाँ पे सेटिंग्स देख सकते हैं, लॉन्ग स्टॉप का जो भी कलर वगैरह है। यहाँ पे हम कुछ सेटिंग करने वाले हैं। अब यहाँ पे दिख रहा है ना आपको सेल सिग्नल बता रहा है, बट ये काफी नैरो है यहाँ पे, राइट। तो उसको हम थोड़ा सा ब्रॉड करेंगे। यहाँ पे जो बाय लेवल्स है ना एब्सोल्यूट, इसको आपको जस्ट कर देना है बिलो बार। तो यहाँ से आपको बाय लेवल बिलो बार कर देना है और यहाँ पे सेल लेवल है ना, सेल लेवल को आपको कर देना है एबव बार, हमें ऊपर चाहिए। ये जो डॉट लाइंस है ना, यहाँ पे एब्सोल्यूट्स हैं, इसको हम बिलो बार कर सकते हैं और यहाँ से हम इसको एबव बार कर देंगे। आपको बस इतना सेटिंग करना है। यहाँ पे लॉन्ग स्टेट फिलिंग, इसको भी आप ऑफ कर दीजिए यहाँ से, और यहाँ पे शॉर्ट फिलिंग भी आपको ऑफ कर देना है। Okay, just okay. इस इंडिकेटर का जो बेस्ट यूज है वो मैं बता रहा हूँ। कोई भी ट्रेंडिंग स्टॉक्स के अंदर जब आप बाइंग मोमेंटम कैप्चर करेंगे उसके अंदर ये अच्छा रिजल्ट देगा, और कोई भी डाउन ट्रेंड वाले स्टॉक्स हैं उसके अंदर ही मैं रेकमेंड करूंगा कि आप सेलिंग साइड करें। जो ट्रेंडिंग स्टॉक्स है उसके अंदर आप इस इंडिकेटर के थ्रू बिल्कुल भी शॉर्ट सेल नहीं करें। अभी मैं आने वाले इंडिकेटर्स में बताऊंगा कि शॉर्ट पोजीशन के लिए भी बेस्ट इंडिकेटर्स कौन से हैं। ये लॉन्ग के लिए थम्स अप है। ऑलराइट, हम नेक्स्ट इंडिकेटर देखते हैं। I hope कि ऑलरेडी आपने यूज कर रखा है, बट ये इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने इसको कवर किया हुआ है सेकंड नंबर पे। अभी आप मेरे साथ बने रहिए। यहाँ पे सेटिंग्स में आके, और आप ये जो फिलिंग वाला सेक्शन है ना, इसको आप बंद भी कर सकते हैं यहाँ से। जो आप स्टाइल में आके आपको ये जो बैंड्स मिल रहे हैं ना, ये बैंड्स को आप ऑफ कर दीजिए। एज सिंपल लेवल प्राइस ये सब भी आप ऑफ कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको सिर्फ वी वैप को ऑन रखना है। Okay, that's it. V WAP ही क्यों? अब वी वैप का बेस्ट यूज आप कैसे ले सकते हैं एज अ इंट्राडे ट्रेडर? कोई भी ट्रेंडिंग स्टॉक्स जब इसके बाई साइड आपको परफॉर्म करना है, यहाँ पे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे हम आते हैं, और जब भी कोई ट्रेंडिंग स्टॉक्स ना इसके वी वैप प्राइस के आसपास हो, एक बुलिश कैंडल सेटल्ड हो जाए, उसके बाद प्राइस ऊपर जाता है। तो ये वी वैप प्राइस के पास जब भी कोई कैंडल सेटल हुआ ना, वो सब प्राइस ऊपर जाता है। यहाँ पे एक कैंडल सेटल हुआ और यहाँ पे एक प्राइस ऊपर गया, यहाँ पे मूवमेंट्स अच्छा मिला। अगर आप स्कैल्पिंग करते हैं तो आप वन मिनट के टाइम फ्रेम पे इसको यूज कर सकते हैं। जब भी कोई ट्रेंडिंग स्टॉक्स अपने वीवैप प्राइस के ऊपर आता है तो यहाँ पे एक अच्छा कैंडल सेटल हो जाए ना, एक बुलिश कैंडल यहाँ पे सेटल होने के बाद प्राइस के अंदर एक मोमेंटम आ जाता है। एज ए सेम थिंग, अगर हमें किसी स्टॉक्स के अंदर शॉर्ट सेल करना है ना, उसको वीवैप प्राइस आउट परफॉर्म कर रहा हो स्टॉक प्राइस को, लाइक कि अगर यहाँ पे वीवैप प्राइस है तो इसको टच करके जैसे ही यहाँ पे एक बेरिश कैंडल सेटल होने के बाद वो स्टॉक के अंदर एक डाउन ट्रेंड मोमेंटम आता है। तो ऐसे आप यूज़ कर सकते हैं शॉर्ट पोजीशन के लिए और लॉन्ग पोजीशन के लिए। ऑलराइट, जो थर्ड इंडिकेटर्स हमारे पास है वो तो मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया हूँ आपसे, लेकिन इसमें भी इसको कवर करना इंपॉर्टेंट था। That is S R V two, support resistance dynamic V two. यहाँ से आपको जस्ट पुट करना है, बहुत अच्छा आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ करके दे देगा। यहाँ पे सेटिंग में आके यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग करना है। जो लाइन स्टाइल दिख रहे हैं ना, आपको ये सॉलिड में कन्वर्ट कर देना है। आप जैसे सॉलिड करेंगे ना तो इस तरीके का एक सपोर्ट रेजिस्टेंस बन जाएगा जिसके थ्रू आप ट्रेड ले सकते हैं और एक अच्छा रिजल्ट पा सकते हैं। यहाँ पे पर्टिकुलर प्राइस सेगमेंट भी है तो आप प्राइस भी देख सकते हैं। आप टारगेट्स और एंट्रीज, स्टॉप लॉस इसके अकॉर्डिंगली आप सेट कर सकते हैं, जो टारगेट पॉइंट्स, जो सपोर्ट रेजिस्टेंस यहाँ पे ड्रॉ हो रहे हैं। सो फोर्थ इंडिकेटर जो हमारे पास है ना, वो चॉपी मार्केट को हमें रिप्रेजेंट करता है। जो ट्रेंडिंग मार्केट होता है ना, वो हमें बताएगा ऑटोमेटिकली। कई बार हम ट्रेड में आते हैं ना, हमें पता चलता है कि ट्रेड कॉन्सोलिडेट करने लगता है, हम स्टक हो जाते हैं, ना अप मूव होता है ना डाउन मूव होता है। तो उसको पता करने के लिए ना सिंपली हमें इंडिकेटर में आना है और यहाँ पे हमें सर्च करना है चॉप जोन। ये वाली वीडियो आप चेकआउट कर सकते हैं, इसमें मैंने अच्छे से बताया हुआ था। इसमें बेसिकली क्या होगा कि ये जो आपको ये लाइंस दिख रहे हैं ना, ये ब्लू वाले लाइन को कैच करना है, that's it. अगर हम यहाँ पे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे आते हैं, जैसे ये बार्स रेड बार्स एंड हुआ ना, यहाँ पे एक ब्लू बार्स स्टार्ट हुआ। अब यहाँ पे हम बाई साइड के ट्रेड ले सकते हैं, डेफिनेटली कोई दिक्कत नहीं है, ट्रेंडिंग मार्केट होने वाला है जैसे ही ये कलर चेंज हुआ। और ये आप अप्लाई करके देख सकते हैं जब कोई ट्रेंड में स्टॉक्स हो, जो ट्रेंडिंग स्टॉक हो, लाइक आज ये ब्रिटेनिया अभी ट्रेंडिंग स्टॉक्स। इसको और डिटेल में जानने के लिए ये वाले वीडियो जरूर चेकआउट कीजिएगा। बस आपको ये ब्लू लाइन को कैच करना है, that's it. आप चाहे तो स्कैल्पिंग भी कर सकते हैं इससे। यहाँ पे देखिए एक बहुत ही अच्छा टारगेट था, यहाँ से इस तरीके से जैसे ही ये ब्लू लाइन जब तक चल रहा है ना, आप ट्रेड में बने रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये कुछ इंडिकेटर्स ऐसे थे ना जो आपको प्राइस एक्शन के साथ अगर आप इसको डबल कंफर्मेशन के लिए यूज़ करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा साबित होने वाला है। ये हमारे कुछ और भी वीडियोस हैं जिसके अंदर से आप अगर स्विंग ट्रेडर हैं तो आप ये वाला वीडियो चेकआउट कीजिएगा। और भी अगर आपको इंडिकेटर जानना है ना तो ये सारे वीडियोस मैंने बना रखे हैं, आप डेफिनेटली इसको चेकआउट कीजिए। अगर आपको ये वीडियो ना वन परसेंट भी काम आया, definitely hit the like button और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा।